नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। vdo एग्ज़ाम से जुड़ी हुई जो तीन महत्वपूर्ण बातें हैं, vdo एग्ज़ाम का सिलेबस, जो मुख्य परीक्षा होगी उसका सिलेबस कब आएगा और जो प्री एग्ज़ाम हुआ है उसकी आंसर की कब आएगी, इससे जुड़ी हुई न्यूज़ आई है। और जो विभाग है वो फरवरी माह में, फरवरी माह में परीक्षा, जो मुख्य परीक्षा आयोजित कराने का जो फैसला लिया है वो परीक्षा क्या हो पाएगी, क्योंकि अभी तक जो फाइनल परीक्षा यानी मुख्य परीक्षा है उसका सिलेबस, सिलेबस जारी नहीं हुआ है। उसका सिलेबस जारी नहीं हुआ तो क्या विभाग फरवरी के माह में यह परीक्षा करा पाएगा। और दूसरा दोस्तों ये है कि सभी विद्यार्थी कमेंट कर रहे हैं कि उनके नंबर कम बने हैं, तो इसलिए 40% इसमें रखना चाहिए पास मार्किंग है, प्री एग्ज़ाम की पास मार्किंग 40% होनी चाहिए, क्योंकि जो प्री एग्ज़ाम का सिलेबस था सारा मैटर उससे बाहर था, प्री एग्ज़ाम के सिलेबस से सारा मैटर बाहर था, इसलिए विद्यार्थी उस समय भी बहुत परेशान हुए। और अब तो मुख्य परीक्षा का सिलेबस भी जारी नहीं हुआ है, तो आपको पता होगा कि विद्यार्थी कितने परेशान हो गए। दोस्तों इसी से जुड़ी दैनिक भास्कर की खबर आई है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। और हम सरकार से ये गुहार करते हैं कि परीक्षा जल्द से जल्द आयोजित कर नहीं कराए या कराए, परंतु उसका सिलेबस जल्द जारी हो, उसकी जो ऑफिशियल न्यूज़ है, ऑफिशियल आंसर की है प्री एग्ज़ाम की, वो जल्दी जारी की जाए। तो दोस्तों ये न्यूज़ आई, vdo भर्ती मुख्य परीक्षा का सिलेबस प्री एग्ज़ाम की आंसर की अभी तक जारी नहीं की गई है, अभ्यर्थी परेशान हैं। और राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से ग्राम विकास अधिकारी vdo भर्ती परीक्षा 27 से 28 दिसंबर को आयोजित हुई। पाँच दिन बाद भी प्री एग्जाम के आंसर की जारी नहीं की गई। बोर्ड मुख्य परीक्षा फरवरी में करवाने की मांग कर रहा है। बोर्ड ने कहा है कि मुख्य परीक्षा है जो आपकी फरवरी में कराई जाएगी, परंतु फरवरी में परीक्षा कराई जाएगी और सिलेबस अभी तक जारी नहीं किया है, तो यह विद्यार्थियों को क्या संदेश है, क्या विद्यार्थी इसमें पढ़ पाएंगे? प्री एग्ज़ाम में भी ऐसा कोई सिलेबस नहीं जारी किया गया। दोस्तों प्री एग्ज़ाम जो हुआ था उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग बिल्कुल भी क्वेश्चन नहीं आए थे। जो प्री एग्ज़ाम हुआ था उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग बिल्कुल भी क्वेश्चन नहीं आए थे। जो फाइनल एग्ज़ाम होगा अब उसका तो अभी तक सिलेबस भी जारी नहीं किया गया है। तो जैसे ही सिलेबस जारी करता है तो आप तक पहुंचाया जाएगा, परंतु अभी तक सरकार ने कोई भी ऑफिशियल नोटिस सिलेबस के बारे में जारी नहीं किया गया है और अभ्यर्थी परेशान हैं। दोस्तों इसकी पास मार्किंग है जो 40% तक होनी चाहिए, क्योंकि विद्यार्थियों के नंबर जो 60 से कम ही बन रहे हैं, सभी जो लगभग विद्यार्थी हैं उनके 60 से कम नंबर बन रहे हैं, बहुत तैयारी वालों के भी 60 से कम नंबर आ रहे हैं। इसका मुख्य रीज़न ये है कि जो सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन नहीं आए थे। दोस्तों जैसे ये ऑफिशियल कोई न्यूज़ आती है vdo एग्ज़ाम के बारे में तो हम आप तक पहुंचाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद और वीडियो को दोस्तों लाइक करें।